नमस्ते दोस्तों, welcome back my channel latest news. तो latest news में आप सभी का स्वागत है। तो गाइस, जितने भी छात्रों ने UP scholarship के लिए फॉर्म अप्लाई कर लिया है, तो फाइनली आज की डेट में अभी अभी उन सभी छात्रों के लिए बहुत बड़ी अपडेट एंड गाइस बहुत बड़ी खुशखबरी सामने आ रही है। गाइस मैं आपको बता दूं कि एपीबीएस से बहुत ही तेज़ी से बच्चों की scholarship आ रही है। तो आज के वीडियो में हम सब जानने वाले हैं कि आप सब अपना scholarship का फंड कहाँ से प्रॉपरली चेक कर पाएंगे, ताकि आप सब पता लगा पाएँ कि आपकी scholarship आई है या फिर नहीं आई है। एंड गाइस किन छात्रों को भेजी जा रही है, सब कुछ आपको इस वीडियो में डिटेल से एंड लाइव प्रूफ बताने वाला हूं। एंड गाइस मैं आपको बता दूं कि स्टेटस और करेक्शन को लेकर डीडब्ल्यू ने आपके लिए क्या कहा है, सब कुछ आपको इस वीडियो में details and completely live proof बताया जाएगा। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्टली गाइस यहाँ पे आप देख पाएंगे कुछ बच्चों के कमेंट्स है, पहले कमेंट्स आप ध्यान से पढ़ लो। यहाँ पे साफ साफ बच्चे बता रहे हैं कि सर मेरी scholarship आई है, जैसा कि यहाँ पे आप देख पाएंगे सर मेरी सिस्टर के आई है तेईस सौ रुपये आज आई है क्लास नाइन्थ की। तो गाइस पहले मैं आपको कंफर्म करा दूं कि जितने भी छात्र हैं नौवीं दसवीं के, उन्हीं छात्रों की scholarship जा रही है। एंड आपको मैं बता दूं गाइस जितने भी छात्र हैं ना B A B S C B com या ई टी सी ना, उन सभी छात्रों का scholarship आएगा बारह तारीख से बाद और पंद्रह तारीख तक सभी छात्रों का scholarship आ जाएगा। ये है कंफर्मेशन न्यूज़ एंड डीडब्ल्यू ने भी यही बताया है। अब गाइस मेन बात करते हैं कि आप सब अपना scholarship का फंड कहाँ से प्रॉपरली चेक कर पाएंगे ताकि आप सब पता लगा पाएँ कि आपकी scholarship आई है या फिर नहीं आई है। उसके लिए गाइस आपको क्या करना है, आपके गूगल पे आना है एंड जैसे आप अपने गूगल पे आते हैं यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है UP scholarship payment status, बस आपको यही सर्च कर लेना है। मैं आपको सब कुछ डिटेल से बताने वाला हूँ। तो गाइस आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, आपको यही सर्च कर लेना है UP scholarship payment status. आपको बस यही सिंपल में सर्च कर लेना है। जैसे आप सर्च कर लेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार से साइटें आएंगी, बस आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आप आएंगे तो आपको इस वाले लिंक पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख पाएंगे UP scholarship payment status 2021 अपने खाते में चेक करें इस प्रकार। गाइस आपको इसी पे क्लिक करना है, यहाँ से आप प्रॉपरली चेक कर पाएंगे। यहाँ पे आपको आइडियाज़ और टिप्स भी दिया गया है। तो आप यहाँ पे जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने सीधा इस प्रकार से पेजेस आ जाएंगे, आपको स्क्रॉल कर लेना है। एंड गाइस यहाँ पे आपको आर्टिकल के माध्यम से भी बताया गया है, आप आर्टिकल के माध्यम से पढ़ के भी अपना scholarship का फंड चेक कर पाएंगे, जैसा कि आप यहाँ पे देख पाएंगे scholarship बैंक अकाउंट में चेक करें कैसे। तो गाइस मैं यहाँ पे स्क्रॉल कर लेता हूँ, यहाँ पे आपको लिंक भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको गाइस पहले बता दूं कि चेक स्टेटस और करेक्शन को लेकर डीडब्ल्यू ने क्या कहा है। तो गाइस देखिए आज की डेट में क्या है, पहले क्या हो रहा था कि आप जब भी UP scholarship का स्टेटस आप चेक करने जा रहे थे तो आपका 20 और 21 वाला शो करता था, वहां पे आपको 20 और 21 वाला स्टेटस शो करता था। बट अभी क्या है, साइट आपका नॉट रीचेबल शो कर रहा है, मतलब अपडेट कर दिया गया है और दो से तीन दिनों के अंदर आपका 21 22 का आपका अपडेट कर दिया जाएगा। वहां से आप सब अपना 21 22 वाला स्टेटस देख पाएंगे, नहीं तो आप सब यहाँ पे क्लिक करके ट्राई कर लेना। अब गाइस मेन मुद्दा है कि आप सब अपना scholarship का फंड कहाँ से प्रॉपरली चेक कर पाएंगे। तो गाइस यहाँ पे आप देख पाएंगे, सॉरी यहाँ पे आप देख पाएंगे check status on Umang app P F M S. आपको इसी वाले लिंक पे क्लिक करना, यहाँ से आप प्रॉपरली विदाउट इशू अपना scholarship का फंड चेक कर पाएंगे। अगर गाइस आपकी scholarship आई है तो आप कमेंट भी कर दीजिएगा, अगर नहीं आई है तो भी आप कमेंट कर दीजिएगा, ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में आप सबका रिप्लाई कर पाऊँ एंड मैं आपको आइडियाज़ और टिप्स दे पाऊँ। एंड गाइस बहुत से बच्चों ने कमेंट्स भी किए थे, चलिए उन, उनको कुछ कमेंट के रिप्लाई कर देते हैं। तो गाइस यहाँ पे आप देख पाएंगे, यहाँ पे कुछ बच्चों के कमेंट्स हैं। यहाँ पे एक बच्चे यहाँ पे कमेंट कर रहे हैं कि सर मैं पॉलिटेक्निक में स्टूडेंट का हूँ, पॉलिटेक्निक सॉरी पॉलिटेक्निक स्टूडेंट हूँ, क्या ये प, ये बता सकते हैं कि कोई करेक्शन डेट कब आएगा, प्लीज़ सर बताइए। तो गाइस देखिए आपका करेक्शन डेट 10 जनवरी को बताया गया था, सॉरी 10 फरवरी को, बट अभी क्या है आपका साइट वहाँ पे नॉट रीचेबल शो कर रहा है। जहाँ तक उम्मीदें हैं कि आपका एक से लेकर 2-3 दिन के अंदर साइट आपका अपडेट कर कर आपका यहाँ पे एलिजिबल कर दिया जाएगा, मतलब ओपन कर दिया कर दिया जाएगा करेक्शन का पोर्टल। अब गाइस यहाँ पे क्या है कि डीएलएड 2019 बैच की कब आएगी scholarship. तो देखिए गाइस मैं आपको बता दूं, जितने भी छात्रों ने अप्लाई किया है ना, जनवरी तक सबकी आने वाली है, क्योंकि आप क्या आचार संहिता भले ही लागू हो गया हो, बट क्या है आपको मैं बता दूं कि आचार संहिता लगने के बावजूद आपका जो है फंड है वो पास कर दिया गया है, मतलब आपका जितने भी बजट होता है बजट पास कर दिया गया है, तो डेफिनेटली आपको मिलेगा, चाहे आचार संहिता लागू हो जाए या कुछ भी लागू हो जाए। अब यहाँ पे देख पाएंगे एक भाई पूछ रहे हैं कि यहाँ पे कि भाई मैंने देखा अभी अभी की 2020 से 21 क्या कहाँ देखना कहाँ है भाई, सच सॉरी क्या बोल रहे हैं समझ में नहीं आ रहा, तो छोड़ो इनको। यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे आप देख पाएंगे ना भाई मैंने 18 नवंबर को फॉर्म कॉलेज सबमिट कर दिया था, कब तक आएगी प्लीज़ कमेंट करके बता देना। तो मैं आपको बता दूं गाइस, अगर आपने फॉर्म 18 नवंबर से 30 नवंबर से पहले आपने फॉर्म अप्लाई किया है तो आपका जनवरी में ही scholarship आएगा, ये भी आप कंफर्म कर लो, ये भी आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं आपको बता रहा हूँ। अब गाइस यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे तो बहुत से बच्चे ऐसे कमेंट किए हैं, सर मैं एम ए के एम ए फर्स्ट ईयर के कब आएगी। तो मैं आपको बता दूँ आएगी, सबकी आएगी। अगर आपने तीस जनवरी से सॉरी तीस नवंबर से पहले फॉर्म को अप्लाई किया है तो आपकी scholarship हंड्रेड परसेंट जनवरी में आ जाएगा। ओके, यहाँ पे कुछ बच्चे हैं, क्या है 2020-21 बीटीसी का नहीं scholarship नहीं मिली है, उमंग पीएफएम पर चेक करने के बाद भी अंडर प्रोसेसिंग सीबीसी दिख रहा है, हमारी scholarship आएगी कि नहीं आएगी सर बताइए बताइए। तो गाइस मैं आपको बता दूं, अगर आपका अंडर प्रोसेसिंग शो कर रहा है तो आपके लिए एक ऑप्शन है, आपको ट्रांजैक्शन आईडी भी वहाँ पर शो कर रहा होगा, आप ध्यान से देख लेना। ट्रांजैक्शन आईडी आपको अपने बैंक में देना है, वहाँ से बैंक में देने के बाद आपका scholarship क्यों नहीं आया आपके बैंक में वो बताएंगे, नहीं आएगा तो वो भी वो भी आपको बता देंगे। तो मतलब आपकी scholarship गवर्नमेंट की तरफ से भेज दी गई है, बट आपके बैंक में नहीं भेजी गई है, क्योंकि आपके बैंक में कोई इशू होगा तो आप वही ट्रांजैक्शन आईडी बोलेंगे, आपका कोई जो, जो भी प्रॉब्लम होगा आपको बता देंगे, उसके साथ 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 आपकी scholarship भी भेज देंगे। अब गाइस यहाँ पे वीडियो को क्विट करते हैं। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, कोई क्वेश्चन हो कमेंट कर देना। एक गिवे आने वाला है, जैसे पच्चीस हज़ार सब्सक्राइबर पूरे होते हैं आप सबको कुछ गिफ्ट भी मिलने वाले हैं। Bye bye, take care.